क्या आपको भी वर्काउट के बाद मसल्स में पेन होता है? क्या आपको भी एक्सरसाइस करने के नेक्स दे मसल्स में सोर्नेस रहती है? अगर आपका जवाब है हाँ, तो गाइज ये वीडियो आप ही के लिए है वर्काउट कारने के बाद मसल्स सोर्नेस होना बहुत ही नौरमल चीज है गाइज अगर आप एक बिग्णर हैं तो आपके मसल्स में बहुत ज़दा सोर्नेस होने वाली है तो आप इस स्वीडिया में मैं आपको बताऊंगा कि muscle sorness कम करने के क्या वो तीन तरीके हैं तो पहले जानते हैं कि यह muscle sorness होती क्यों है गाय जैसे कि मैंने आपको बताया कि muscle sorness एक बहुत ही normal चीज है workout करने के बाद आपके muscles में breakdown होता है आपके मसल्स तूटती है जिम में जाके और वर्काउट करके एक्सराइस करके आपकी मसल्स तूट जाती है मसल्स की ब्रेक होने के वज़े से वहाँ पर इंफ्लेमेशन की वज़े से आपको पेन होता है उस इंफ्लेमेशन की वज़े से आपको मसल्स में सोरनेस होती है याप भीट न्युटफ करते रहेंगे दीरी दीरे तो आपकी ब्लात करते रहेंगे और जैसे ही याप प्रोग्रेश करते रहेंगे बिगनर से इं्टरमेडि इंटरमेलेयर प Championships लेवल पर तो दीरी दीरे आपकी मॉस्च वहने कम होती रहेगी क्योंकि आपके मसल्स आदत होती जाएगी वेट लिफ्टिंग करने की और आपके मसल्स में चौर हो जाएगी तो चलिए बात करते हैं परस्ट टेक्निक की आइस बात और कोल्ड वाटर बात ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए हमने बचपन में सुना था अब करने के टाइम भी आगया है जी है जो लोग प्रोफेशनल बॉडीबिल्डर्स होते हैं और जो प्रोफेशनल एथलेट्स होते हैं वो लोग वरक आउट करने के तुरंट बाद एक 10-15 मिनिट का आइस बात लेते हैं आइस बात से क्या होता है कि जो आपकी मसल्स ब्रे से उस इंज़र एरिया का inflammation कम हो जाता है तो वरकाउट करने के बाद भी यह होता है आपके मतलच ब्रेकडान उती है है उस एरिया में inflammation हो जाता है जिसको कम करने के लिए ice बात बहुत ही helpful होता है अगर आप ice बात नहीं लेना चाहते हैं तो कोड़ वर्टर बाद भी ट्राइब कर सकते हैं आपनी जिन किट में आप हैंड ग्लव्स और पोटीन शेक के साथ साथ पॉम रोलर भी रखना स्टार्ट कर दीजिए पॉम रोलिंग एक सेल्फ मयोफेश्यल डेलिस टेक्निक है हम इस एसमर टेक्निक के अंदर तो नहीं यह तिनी एफेक्टिफ टेक्निक है कि आप इसको प्री वर्काउट और पोस वर्काउट दोनों टाइम कर सकते हैं तो जिस भी मसल को आप जिम के अंतर टार्गेट करने वाले हैं एक्सरसाइस करने से पहले उन मसल्स को फॉम रोलर से उनकी टेंशन को रिलीस कर लीजिए मसल्स में को आपकाउट करने के बाद एक बार और उस सेक्शन को आप कर लिइए इतर वर्काउट योज़े करेया फैर फॉम रोलीस विली सवी मसल्स कर लें उनको खोल ले उुल खो लिलेक्स कर ले और बॉडी में अपकी। मसाज करने सा आपकी फोल बॉडी रिलेक्स हो जाती है। आपकी मसल्स Iraqi हो जाती हैं।ывает की। स्टिफनेस दूर हो जाती है। आपकी जॉइंट का रेंज ऑफ मेशन बढ़ जाता है। जो भी टेंशन में रहती है वो मसाज करने से वो टेंशन रिलीज हो जाती है इंडिया में जगा जगा गाईज स्पोर्स मसाज के सेंटर खुल चुके हैं आप लोग जरूर ट्राइ कीजिये अपनी बोड़े को एक स्पोर्स मसाज दीजिए आप खुदी फील करेंगे मसाज लेने के बाद कि आपकी बोडि बहुत आधार रिलेक्स है और जिम में आपकी परफॉर्मेंस भी इससे इंक्रीज हो जाएगी क्योंकि आपकी मसाज की टेंशन रिलीज हो चकी होगी तो सपोर्स मसाज थेरेपी आप ज़रू ट्राय करें एट लीस्ट वान सेमंगे तो मैं availability के साफ से और आपके अपनी चॉइस के साफ से और एक और पॉइंट है गाईज देखिए जब तक आप वर्काइट रेगुलरली करते रहेंगे तो आपकी मसल सोर्नेस धीरी-धीरे काम होती जाएगी क्योंकि आपका लेवल बारता जाएगा बिगनर से इंटरमीडियेट करेंगे लेकिन अगर आप वर्काओट को स्किप करेंगे इर्वार कई करें इंकसिस्टन रहें जब्रेक लेंगे एक-दो-दो मेहनय ही करेंगे उसके बाद अचानक साथ के वर्काउट करेंगे आपके मुसल सोरनेस आपको बार बार परिशान करती रहेगी तो मुसल सोरनेस वेट लिफ्टर की लाइफ का एक हिस्सा है यू के नेवर रन अवे फ्रॉम इट अगर आपको मेरे वीडियो का कंटेंट साहिने पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और फटाफट से चैनल सब्सक्राइब करो यार और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें दाकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आते ही आपको तुरह नोटिफिकेशन मिल जाए और आप कोई भी अपडेट मिस्स ना करें मैं भी लूँगा आप लोगों से मेरी नेक्स्ट वीडियो में विद दॉट्स फिट्नेस रिलेटेड यूस्फ़ इंफरमिशन आप लोगों के लिए तिल देन टेक केर स्टे फिट साइनिंग आफ झाल